हेलो दोस्तों, नमस्कार, आप सभी का स्वागत है इस वीडियो में। देखिए दोस्तों, आज की जो हमारी class है ये आपकी ज्योग्राफी की होगी और इसमें हम कवर करने वाले हैं भारत की बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना। ठीक है, जो भी आपके क्वेश्चन पूछे जाते हैं इस टॉपिक के अंदर से आपको पूरा इसी के अंदर डिटेल में मिल जाएगा। तो बहुत ही अच्छे से नोट्स जो है तैयार करना, पूरा हम इसको डिटेल में पढ़ने वाले हैं। और देखिएगा दोस्तों, यहाँ पे देखिएगा, और जो बाकी सब्जेक्ट की class हो चुकी है टॉपिक वाइज, उनको भी जल्दी जल्दी से तैयार कर लीजिएगा। और देखिएगा, चलिए दोस्तों वीडियो को शुरू करने से पहले देख लीजिएगा यहाँ पे, अगर आप जो है KALA VARG से B.Ed ENTRANCE की तैयारी कर रहे हैं 2022 के लिए, तो चक्षु पब्लिकेशन का ये प्रैक्टिस सेट आप जो है ले सकते हो। इसमें आपको 15 प्रैक्टिस सेट और 5 पिछले वर्षों के सोल्ड पेपर इसमें देखने को मिलेंगे। और आपको प्रत्येक आपका ये भी आपका जो सोल्ड पेपर होगा, आपका प्रैक्टिस सेट होगा, इसमें आपको सॉल्यूशन भी इसके अंदर आपको मिलने वाला है, तो जिससे आप अपने से इस प्रैक्टिस सेट के द्वारा अच्छे से तैयारी कर सकते हैं। और इसके अलावा देखिएगा, चक्षु पब्लिकेशन का यहाँ पे प्रैक्टिस सेट के साथ साथ यहाँ पे जो है स्टडी गाइड बुक भी आती है, तो ये आप स्टडी गाइड बुक भी ले सकते हैं। इसमें भी आपको 5 सोल्ड पेपर देखने को मिलेंगे। और ये आपकी प्रैक्टिस सेट और स्टडी गाइड बुक आप किसी भी बुक स्टोर से ले सकते हो। बाकी आप जो है ऑनलाइन अगर मंगाना चाहते हैं तो आप डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से जाके आप इसको ऑनलाइन मंगा सकते हैं। चलिए तो दोस्तों शुरू करते हैं आज का हमारा जो टॉपिक है, भारत की बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना। देखिए चलिए सबसे पहले देख लेते हैं यहाँ पे आपका जो बहुउद्देशीय परियोजना है इसके बारे में आपका जवाहरलाल नेहरू जी ने जो है इसे आधुनिक भारत का मंदिर कहा था या नए जो है तीर्थ कहा था। आधुनिक भारत का मंदिर किसको कहा था? बहुउद्देशीय नदी घाटी परियोजना को। आपसे क्वेश्चन पूछा जाएगा कि आपकी सबसे जो पहली भारत की नदी घाटी परियोजना कौन सी है, तो ये हो जाएगी आपकी जो है दामोदर घाटी परियोजना। कौन सी है दामोदर घाटी परियोजना? कौन सी है आपकी भारत की पहली है। ये कहाँ पे? ये आपकी पश्चिम बंगाल के अंदर। इसकी स्थापना कब हुई थी? 1948 में इसकी स्थापना हुई थी। और ये जो है यूएसए की आपका टेनेंसी जो नदी घाटी परियोजना, उसके आधार पे इसका जो है निर्माण शुरू किया गया था। भारत की प्रथम नदी घाटी परियोजना कौन सी है? दामोदर घाटी। ये दामोदर जो भाई है ना, ये सबसे पहला जो है था इसमें। ठीक है, चलिए इसके बाद देख लेते हैं आपका यहाँ पे भाखड़ा नांगल परियोजना। भाखड़ा नांगल परियोजना ये किस नदी पर है? ये है आपकी सतलज नदी पर। किस पे है भाई आपका? सतलज नदी पे है। कहाँ पे है ये आपका? पंजाब में है। और दूसरा सबसे ऊंचा है ये, कितने मीटर ऊंचा है? 226 मीटर ऊंचा है। कौन सा आपका? भाखड़ा नांगल बांध। किस पे है? सतलज नदी पे। पहले तो एक क्वेश्चन यही पूछाएगा कि कौन सा जो परियोजना वो किस नदी पे है, ठीक है, इसमें। और इससे आपकी जो भाखड़ा नांगल परियोजना है कौन कौन से राज्य जो है इससे लाभ लाभान्वित होते हैं, या ये जो है आपका सिंचाई के लिए जो है इसमें मदद मिलती है आपका हरियाणा, पंजाब और राजस्थान, ठीक है, तीनों राज्यों को इनसे जो है मदद मिलती है। इसके अलावा देख लीजिएगा यहाँ पे हीराकुंड परियोजना, हीराकुंड परियोजना किस नदी पे है? हीराकुंड है आपकी महानदी पर। महानदी कहाँ है ये आपकी? वहाँ पे जो ये परियोजना है उड़ीसा के अंदर है और सबसे लंबी परियोजना है आपकी। कैसी परियोजना है आपकी? सबसे लंबी परियोजना। देखिएगा इसको कैसे थोड़ा सा आप याद रख सकते हैं। हिम आपने सुना होगा, हिम क्या होता है? एक बर्फ होता है ना, तो ही से आपका हीराकुंड और ये किस नदी पे आपका? महानदी पर। हिम ऐसे याद रख सकते हैं, हिम। बहुत सारी परियोजना आपसे पूछी जाएगी तो आप इसको ऐसे ही याद रख सकते हैं, ठीक है। और देखिएगा ये जो है आपका काफ़ी लंबी लंबी कतारें होती है बर्फ़ की, आपने देखा होगा आपके जो ठंडे क्षेत्र है वहाँ पे बहुत लंबे लंबे क्षेत्र में जो है बर्फ़ पड़ती है, ठीक है। जैसे आपका जम्मू है आपका, ठीक है, धनौल्टी वगैरह आपका उत्तराखंड के अंदर। चलिए इसके बाद देख लेते हैं यहाँ पे आपका टिहरी बांध। आपका टिहरी बांध या टिहरी बांध परियोजना ये किस नदी पे है? ये है भागीरथी नदी पे। किस पे? भागीरथी नदी पे। ये किस राज्य में है? उत्तराखंड में आपकी, ठीक है। और जो भीलगाना है भागीरथी की सहायक नदी है और ये सबसे ऊंचा है। कितने मीटर ऊंचा है ये आपका? 260 मीटर ऊंचा है। टिहरी बांध कहाँ पे आपका? भागीरथी नदी पे, ठीक है, भागीरथी नदी पे। भाग भाग के जो है बहुत ही ऊंचे चली गई थी, भाग भाग के बहुत ही ऊंचे जा चुकी थी। इसीलिए आपसे पूछा है कि आपका टिहरी बांध किस नदी पे? भागीरथी नदी पे। आप कहोगे सबसे ऊंचा भी यही है आपका, ठीक है। चलिए इसके बाद आपका यहाँ पे देख लेते हैं इसमें रिहंद परियोजना या आपका रिहंद बांध परियोजना, ये कहाँ पे है? उत्तर प्रदेश में है। किस नदी पे है? रिहंद नदी पर ही ये आपका जो है परियोजना है। और इसके अलावा देखिएगा रिहंद बांध जो परियोजना है गोविंद बल्लभ पंत सागर नामक जो कृत्रिम झील है इसी पर जो है वो बनाई गई है। किस पे? आपका रिहंद बांध से, ठीक है। इसके अलावा ओबरा जो विद्युत गृह का निर्माण किया गया था वो किस पे किया गया? आपका रिहंद बांध परियोजना से ही जो है इसमें शुरू किया गया था। किसको? ओबरा विद्युत गृह। कहाँ पे है ये आपका? उत्तर प्रदेश के अंदर है। चलिए इसके बाद देख लेते हैं आपका यहाँ पे नागार्जुन सागर बांध परियोजना। नागार्जुन ये किस नदी पे है? ये है कृष्णा नदी पे। नागार्जुन, अर्जुन और कृष्ण का तो काफी आपने संवाद सुना होगा महाभारत के अंदर भी, ठीक है। चलिए तो इसको याद रख सकते हैं। बाकी देखिएगा कृष्णा ये आंध्र प्रदेश की सबसे बड़ी परियोजना, आंध्र प्रदेश की सबसे बड़ी परियोजना। बाकी आपको जो है आंध्र प्रदेश ना भी ऑप्शन में मिला तो आपको तेलंगाना मिलेगा, ठीक है। चलिए इसके बाद देख लेते हैं आपका चंबल घाटी परियोजना। आपको नदी तो याद हो रही है ना, सागर और बांध आपका, ठीक है, जो नदी घाटी परियोजना है जैसे आपका नागार्जुन है कृष्णा पे, भांगड़ा है सतलज नदी पे, दामोदर आपका किस पे था आपका, ठीक है, जो पहले वाली थी आपका बंगाल के अंदर दामोदर नदी पे थी वो।
पहली कौन सी थी? दामोदर घाटी परियोजना। इसके बाद देख लेते हैं यहाँ पे आपका जो है इसमें चंबल घाटी परियोजना, ये जो है किसकी मिली जुली है? ये चंबल घाटी जो परियोजना है आपका मध्य प्रदेश और आपका राजस्थान, दो राज्य को इससे जो है लाभ मिलता है। और इस पे देखिएगा गांधी सागर बांध परियोजना, जवाहर सागर बांध परियोजना, राणा प्रताप सागर बांध, ये किस पे बनाया गया आपका? चंबल घाटी परियोजना जो है उसी से इसका जो है निर्माण किया गया है। याद रखिएगा इसको, चंबल घाटी परियोजना से संबंधित कौन से बांध है आपका? गांधी सागर, जवाहर और आपका राणा प्रताप। देखिएगा गांधी जी और नेहरू जी तो साथ रहते थे, ठीक है, जब इस उनका जो साथ था एक तरीके से उनको कोई भी डर नहीं था, और वे जो है एक प्रतापी राणा प्रताप, जैसे राणा प्रताप बहुत ही शक्तिशाली थे, ठीक है, एक तरीके से बहुत ही ज़्यादा पावरफुल थे, तो दोनों जो है गांधी जी और जवाहर जी के मिलके कैसे रहते थे राणा प्रताप की तरह। तो आपको याद आ जाएगा कि आपकी चंबल घाटी परियोजना, ठीक है, इस पे आपके कौन कौन से बांध आपके? गांधी सागर, जवाहर सागर और आपका राणा प्रताप सागर। चलिए इसके बाद देख लेते हैं आपका यहाँ पे इंदिरा सागर बांध, ये किस पे बनाया गया आपका? नर्मदा नदी पे बनाया गया। बाकी देखिएगा सरदार सरोवर बांध भी आपका नर्मदा पे ही है। चलिए देख लेते हैं इसके अलावा यहाँ पे सरदार सरोवर बांध आपका, इसका जो निर्माण है वो आपका कहाँ पे किया गया? आपका गुजरात में किया गया है। और किस नदी पे किया गया है? ये किया गया आपका नर्मदा नदी पे। आपको मालूम है कि अगर देखिएगा इसको मैप को अगर थोड़ा सा इसको ड्रॉ किया जाए, ठीक है, तो शायद सही से बन जाएगा। तो यहाँ पे जो है मध्य प्रदेश है ना आपका मध्य में, तो यहाँ से ये निकलती है आपकी नर्मदा जो नदी है नर्मदा, ये कहाँ से निकलती है और इधर को ऐसे चलती है। तो इससे देखिएगा इससे किस किस राज्य को जो है लाभ होता है आपका, एक तो आपका मध्य प्रदेश को भी होता है, ठीक है, यहाँ पे कौन सा राज्य आपका महाराष्ट्र है, गुजरात है और यहाँ पे राजस्थान है। तो इन से जो है आपको चार राज्यों को लाभ होता है और सबसे ज़्यादा जो लाभ होता है वो आपका पूछा जाएगा ये गुजरात को होता है, ठीक है, जहाँ पे बनाया गया आपका मैन। तो सरदार सरोवर आपका नर्मदा नदी पे। और देखिएगा सरदार जो है, सरदार एक तरीके से आपने देखा होगा जो दान पुण्य का काम होता है वो सरदार जो लोग हैं बहुत ज़्यादा करते हैं, दिल से बहुत ही ज़्यादा नरम होते हैं। तो आपको नदियाँ याद करने में कोई भी कन्फ्यूजन नहीं होगा। चलिए इसके बाद देख लेते हैं आपका यहाँ पे सलाल, ये परियोजना किस नदी पे है? चिनाब पे है। दुलहस्ती ये भी चिनाब पे है। चुटक जो है ये आपकी सुरु नदी पे है और ये सिंधु की सहायक नदी है सुरु आपकी, ठीक है। तो ऐसे लेते हैं, इसको याद रख सकते हैं। देखिएगा किसी की चुटकी या मजाक लेना आपने शुरू कर दिया, चुटकी या मजाक लेना, चुटक वही तो होता है ना, चुटकी लेना आपका मजाक करना किसी के साथ आपने शुरू कर दिया, तो चुटक परियोजना आपका सुरु नदी पे। इसके बाद यहाँ पे आगे देख लेते हैं तुलबुल, ये हो जाएगा आपका झेलम पे, तुलबुल झेलम पे हो जाएगा आपका। इसके बाद आपका बगलीहार ये चिनाब नदी पर है, उरी ये आपका झेलम नदी पे है। ये सारी की सारी आपकी परियोजना कहाँ की है? तो ये आपकी जम्मू की है। इसके बाद देख लेते हैं आपका जो भांगड़ा नागल ये परियोजना किस नदी पे है? सतलज नदी पे। कहाँ पे है आपकी? पंजाब में है। ठीक है, इसके बाद देख लेते हैं आपका राजघाट माता टीला लक्ष्मीबाई, इसको कैसे याद रखें? राज माता लक्ष्मी बे, राज माता लक्ष्मी बे, याद रखना कई बार पूछी जाएगी आपकी माता टीला लक्ष्मीबाई राजघाट, राज माता लक्ष्मी बे, तो बे से हो जाएगा आपका बेतवा नदी। कहाँ पे है ये आपकी? ये सारी की सारी आपकी जो परियोजना है आपकी उत्तर प्रदेश की है। चलिएगा रिहंद आपकी परियोजना किस नदी पे? रिहंद पे थी, आपको मालूम है उत्तर प्रदेश की। ठीक है, इस पे ओबरा ताप जो विद्युत घर है उसका निर्माण इसी पे किया गया है। चलिए इसके बाद देख लेते हैं यहाँ पे आपका रामगंगा, ये किस नदी पे? आपकी रामगंगा पे। बहुत सारी परियोजना ऐसी है जो कि सीधा नाम है और सीधा नदी है, तो वो मैंने नहीं लिखा ज़्यादातर, जो इम्पोर्टेंट है वही लिखा। चिल्ला, ये किस नदी पे? आपकी चिल्ला नदी पे। चिबरो किस पे है? आपकी चिबरो पे। ठीक है, चलिए इसके बाद आपका तिलैया आपका या मैथन, ये किस नदी पे आपकी परियोजना है? यह है बराकर नदी पे। ठीक है, तो तिल मिलाना जो है, इसको तिलैया को ऐसे मान लेना कि तिल मिलाना, गुस्से में आ जाना, तो कोई व्यक्ति तिल मिला, तिल मिला रहा है बराबर रूप से, कोई व्यक्ति तिल मिला रहा है बराबर आपका, यानी कि लगातार, तो याद रख सकते हैं इसको आपको। ठीक है, और ये कहाँ की आपकी? ये जो है ये आपकी झारखंड की है, याद रखिएगा इसको भी। इसके बाद आपका अलमाटी, ये किस नदी पे आपकी? कृष्णा नदी पे। ठीक है, नागार्जुन भी वैसे आपका कृष्णा पे था। चलिए इसके बाद देख लेते हैं आपका भीम वन और आपका भीम टू, ये किस नदी पे आपकी? पवाना नदी पे है, और ये कहाँ पे आपकी? महाराष्ट्र में। देखिएगा भीम क्या थे? भीम तो बहुत ज़्यादा शक्तिशाली था, और पवाना पवन पुत्र जो हनुमान जी है वो भी क्या थे? बहुत शक्तिशाली थे। तो भीम वन भीम टू, ये दोनों जो थे आपके भीम वन और भीम टू, दोनों जो है इन दोनों के बराबर अकेला किसमें जो है ताकत थी? पवन पुत्र हनुमान जी में। ठीक है, तो इसको ऐसे लिंक कर सकते हैं आप। अब कैसे याद रखें? महाराष्ट्र भीमा, मैं है, मैं से हो जाएगा आपका महाराष्ट्र। चलिए इसके बाद यहाँ पे देख लेते हैं आपका मैं मैटूर बांध शिव सुंदरम, ये किस नदी पे आपकी? कावेरी नदी पे। मैं शिव कावेरी, याद रखिएगा मैं शिव कावेरी। चलिए पोचमपाद, ये किस नदी पे आपकी? गोदावरी पे है, और ये आपकी कहाँ पे है? आपकी आंध्र प्रदेश के अंदर है। इडुक्की या ये आपकी इडुक्की है पेरियार नदी पे, और ये आपकी केरल राज्य में, इडुक्की केरल, इडुक्की केरल। तो चलिएगा, ये काफ़ी सारी आपकी जो परियोजनाएँ थी आपने अच्छे से पूरा इसको याद किया होगा। चलिए नहरों को शुरू करने से पहले आप जो है थोड़ा सा आपके लिए क्वेश्चन, यानी कि आपका जो है एक तरीके से आप इसको टेस्ट मान सकते हैं। आपका सबसे पहला क्वेश्चन आपकी कि प्रथम यहाँ पे लिख लीजिएगा प्रथम नदी घाटी परियोजना कौन सी थी, जल्दी से आंसर करिएगा आप सभी कमेंट बॉक्स में, अभी आपको जो है आंसर शेयर भी किया जाएगा। इसके बाद देखिएगा आपका सबसे ऊंची कौन सी थी, सबसे ऊंची जो परियोजना है वो कौन सी है। इसके बाद देखिएगा लंबी लिख लीजिएगा, सबसे लंबी कौन सी है, ठीक है। इसके बाद आपका जो अगला क्वेश्चन है ये है आपका रिहंद बांध आपका ये किस नदी पे और आपका किस राज्य के अंदर है। इसके बाद आपका यहाँ पे लिख लीजिएगा आपका नागार्जुन, नागार्जुन बांध ये किस नदी पे है। इसके अलावा जो क्वेश्चन है आपका चुटक परियोजना किस नदी पर है। अगला क्वेश्चन लिखेगा जल्दी जल्दी से, तुलबुल, तुलबुल जल्दी से कमेंट करिएगा कि तुलबुल जो आपकी परियोजना आपकी किस नदी पर है तुलबुल। इसके अलावा यहाँ पे जो आपका आठवें नंबर का क्वेश्चन है इसको और लिख लीजिएगा, राजघाट, माता टीला और आपका लक्ष्मीबाई, यहाँ पे लिख देता हूँ इसमें लक्ष्मीबाई। जल्दी से कमेंट करेगा अब आप कि ये जो आपकी परियोजना आपकी राजघाट, माता टीला, लक्ष्मीबाई किस आपकी नदी पे है, जल्दी से कमेंट करेगा। आपकी जो प्रथम है, प्रथम भाई ये कौन सी पढ़ी थी हमने, प्रथम तो आपका जो है दामोदर थी आपकी, ठीक है, तो दामोदर हो जाएगा यहाँ पे आपका आंसर, दामोदर घाटी परियोजना। इसमें कौन सी थी आपका, दामोदर हो जाएगी इसमें। ऊंची कौन सी थी, ऊंची जल्दी से कमेंट करेगा आपका, ये आपकी कौन सी थी ऊंची, आपकी भागीरथी थी आपकी, जो टिहरी बांध है आपका सबसे ऊंची परियोजना कौन सी आपकी, टिहरी बांध आपका सबसे ऊंचा टिहरी बांध है। लंबा कौन सा आपका, लंबा हो जाएगा आपका कौन सा था लंबा, जल्दी से कमेंट करिएगा आप सभी भाई, लंबा जल्दी से कमेंट करिए आप। रिहंद किस पे था आपका, रिहंद नदी पे था, उत्तर प्रदेश में था। नागार्जुन आपका, अर्जुन का जो संवाद किससे आपका, कृष्ण से है। चुटक आपका, चुटक क्या होती है, मजाक एक तरीके से, चुटक ये सुरु नदी पे है आपकी। सुरु किसकी सहायक नदी है आपकी, सुरु जो है आपकी ये सिंधु की सहायक नदी थी। तुलबुल आपकी ये झेलम हो जाएगी। बाकी आपका राजघाट, माता टीला और आपका लक्ष्मी, राजमाता लक्ष्मी बे, ये किस पे आपकी बेतवा नदी पे है, ठीक है। तो आपके लिए जल्दी से कमेंट करके बताइएगा इसमें कौन सा क्वेश्चन रह गया। इसमें आपका ऊंचा बता दिया ना, ऊंचा बता दिया, लंबा रह गया इसमें, जल्दी से कमेंट करके आप इसमें सभी आंसर दीजिएगा। और ये आपके आठ क्वेश्चन है, इसी के अंदर से आपके क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। चलिए इसी टॉपिक के साथ साथ आप इसको और लिख लेना। और 2021 में क्वेश्चन पूछा था कि भारत की सबसे लंबी सिंचाई नहर कौन सी है। 2021 के अंदर एक क्वेश्चन पूछा था आपका कि भारत की सबसे लंबी सिंचाई नहर कौन सी है, इंदिरा गांधी नहर है आपकी, जो कि राजस्थान में जो है आपकी ये हो आपकी है, ठीक है। तो इसका आंसर लिख लीजिएगा, भारत की सबसे लंबी सिंचाई नहर इंदिरा गांधी राजस्थान में है आपकी, ठीक है, सिंचाई नहर है। चलिए आपकी विश्व की कुछ प्रमुख नहरें जो कि आपसे पूछी जाएगी, चलिए देख लेते हैं कौन कौन सी है। स्वेज नहर आपका, स्वेज नहर भूमध्य सागर को लाल सागर से जोड़ती है आपका, किसको, भूमध्य सागर को लाल सागर से जोड़ती है। पनामा आपका, ये आपका हो जाएगा प्रशांत महासागर तथा अटलांटिक महासागर को जोड़ती है। पैसे पनामा, पैसे प्रशांत, प्रशांत, प्रसा से हो जाएगा आपका प्रशांत सागर, प्रशांत आंट से हो जाएगा आपका अटलांटिक महासागर, तो प्रशांत हो जाएगा। बाकी देखिएगा आपकी जो कील नहर है ये उत्तरी सागर और आपका बाल्टिक सागर को जोड़ती है, ये आपके इसके बीच है, उत्तरी सागर और आपका बाल्टिक सागर। इसके अलावा देखिएगा सू नहर आपकी सुपीरियर झील को हारून झील से जोड़ती है, ये आपको इसमें देखने को मिलेगा, सू से सुपीरियर, ठीक है। इरी आपकी जो इरी नहर है, इरी झील और आपकी मिशिगन झील को ये जोड़ती है, याद रखिएगा इसमें। और इसके अलावा देखिएगा आपकी जो मैनचेस्टर नहर है ये आपकी मैनचेस्टर और और लिवरपूल के बीच है, ठीक है। तो चलिएगा दोस्तों, इसके अंदर से आपके काफ़ी क्वेश्चन आपके पूछे जाएंगे, सभी अच्छे से तैयार करेगा। आपकी जो टॉपिक वाइज क्लास आ रही है उनको पूरा मेहनत के साथ शॉर्ट नोट्स रेडी करिएगा इसमें। ये तो दोस्तों आज की आपकी क्लास हो चुकी है, आप फीडबैक जरूर दीजिएगा आपको कैसे लगी, और सभी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और इसके अलावा देखिएगा आपकी एक जो ये परियोजना बची थी सबसे लंबी कौन सी आपकी, ये हो जाएगी आपकी हीराकुंड आपकी जो परियोजना है आपकी कौन सी है, हीराकुंड परियोजना आपकी, ये किस नदी पे आपकी, महानदी पे आपकी उड़ीसा के अंदर। आपसे अगर क्वेश्चन पूछा है आपकी कि उत्तर प्रदेश की सबसे बड़ी परियोजना कौन सी है, आप सभी कमेंट करके बताइएगा सबसे बड़ी परियोजना कौन सी है आपकी उत्तर प्रदेश की पूछी है आपसे, ठीक है। तो आप सभी कमेंट करके इस क्वेश्चन का आंसर जरूर दीजिएगा आप सभी। और जो क्लास आपकी टॉपिक वाइज जैसे आपकी पॉलिटी के है, इकोनॉमिक्स की है, आपकी कुछ ज्योग्राफी की भी हो चुकी है, उनको जल्दी से जल्दी आप जो है नोट्स रेडी कर लीजिएगा उनसे।